हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में देखेंगे internet के कुछ टिप्स और ट्रिक, वो भी प्रैक्टिकल के साथ। टोटल मैं इस वीडियो में जो है बारह ट्रिक का प्रैक्टिकल करके आपको दिखाऊंगा। तो जो भी internet पर काम करते हैं, आज के डेट में अब सभी के पास smartphone हो गया है, सभी स्मार्ट डिवाइस का यूज़ तो कर रहे हैं, लेकिन smart तरीके से आप यदि internet पर काम करना चाहते हैं तो ये वीडियो वन तक देखिए। मैं प्रॉमिस करता हूँ आप इन बारह ट्रिक में से आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि किसी ने यदि छः ट्रिक पहले ही भी करके देख चुके हैं तो आप मुझे बता दीजिएगा कि मैंने हाँ सर ये छः ट्रिक तो मुझे पहले से ही पता था, आपसे मैंने सिर्फ छः ही सीखे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बात करेंगे पहले ट्रिक के अंतर्गत कि आपको मैं यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करना सिखाऊंगा। तो वैसे तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर पे है, है नहीं, पीसी के लिए भी है, बट मैं नहीं चाहता कि आप जो है किसी प्रकार का सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन को अलग से आप इंस्टॉल करें। आप डायरेक्ट जो भी वीडियो आपको डाउनलोड करना है डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए क्या होता है, यूट्यूब में बाय डिफ़ॉल्ट जो है कि डाउनलोड का ऑप्शन रहता है, लेकिन जिन लोगों ने यूट्यूब से डायरेक्ट वहाँ से जो डाउनलोड बटन रहता है यूट्यूब में वहाँ से डाउनलोड किया होगा तो उन लोगों को पता चल गया होगा कि वो जो डाउनलोड होता है वो टेम्परेरी डाउनलोड होता है। वो कुछ दिन के बाद वो फिर से जैसे तीस एम बी का डेटा है तो तीस एम बी आपका जो है डेटा को क्या कर लेगा, ले लेगा और वो फिर से डाउनलोड करके देगा। मतलब वो एक प्रकार से टेम्परेरी डाउनलोड होता है, परमानेंट डाउनलोड नहीं होता है। यदि वो परमानेंट डाउनलोड होता तो आपके फाइल मैनेजर में जाएगा और उस वीडियो को आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। बट यूट्यूब में डायरेक्ट डाउनलोड हुआ जो वीडियो रहता है उसको आप किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते। तो मैं अभी बताऊंगा आपको कि यूट्यूब से जो है आप वीडियो डाउनलोड करेंगे बिना किसी सॉफ्टवेयर के। तो चलिए सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, आप जो है अपना वेब ब्राउज़र पे यूट्यूब ओपन कर लीजिए। जो भी वेब ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं, क्रोम यूज़ कर रहे हैं या फिर आप जो भी फायरफॉक्स है, ओपेरा है, ओपन करने के बाद आप यूट्यूब में चले जाइए और जो है जिस भी वीडियो सॉन्ग है, जिस भी, जैसे मान लीजिए देखिए मैंने यहाँ पे एक यू आर एल लिया अपने वीडियो का, लास्ट वीडियो मैंने जो कल अपलोड किया था उसका, इस प्रकार से देखिए जैसे ये आपको यू आर एल दिखाई दे रहा होगा, इस प्रकार से आपको यू आर एल दिखाई देगा। यहाँ तक का काम करने के बाद आपको क्या करना है, ये देखिए आपको दो कैरेक्टर मतलब दो अक्षर जो है आपको एस एस, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आपको क्या करना है, triple W dot, triple W dot के बाद आपको एस एस जोड़ देना है कुछ इस प्रकार से ऐसे, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, जो लोग पहले से मेरा लेक्चर अटेंड कर रहे हैं उनको पता है मैं जो है बीच बीच में क्वेश्चन पूछते रहता हूँ। तो ट्रिपल डब्ल्यू का फुल फुल फॉर्म आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो मैंने कहा कि आप कोई भी वीडियो जिसको देखना चाहते हैं उसको आप यूट्यूब में पहले ऐसे सर्च कर लीजिए और जैसे ही आपको लिंक दिखाई देगा उसमें आपको ट्रिपल डब्ल्यू के बाद जो डॉट लगा रहता है उसके जस्ट बाद आपको दो बार ऐसे एस एस लिख देना है कुछ इस प्रकार से, और आपको इंटर बटन दबा देना है।
जैसे ही आप इंटर बटन दबाएंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का नया स्क्रीन दिखाई देगा। स्टेप फोर में जैसे मैंने लिखा हुआ है, ये स्क्रीन आपके सामने प्रदर्शित होगा, जहाँ पे ये वाला जो सेक्शन रहता है वहाँ पे आपका वीडियो का यूआरएल दिखाई देता है। यहाँ पे आपका वीडियो प्रदर्शित होगा, जैसे देख लीजिए जो लिंक है मेरा वो वीडियो यहाँ पे दिखाई दे रहा है और उसी के जस्ट बगल में यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे वीडियो का रिजोल्यूशन दिखाई दे रहा है। आप वीडियो को 720 पिक्सल में डाउनलोड करना चाहते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट 720 दिया हुआ है। आप यहाँ पे देखिए छोटा सा बटन दिया गया है, आप उस बटन को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास यदि इस वीडियो जो है का जो क्वालिटी 360 में दिया हुआ है, 144 में दिया हुआ है, या और यदि ऊपर बात करें तो वन वन थाउजेंड एटी पिक्सल में दिया हुआ है, तो जिस क्वालिटी में आप वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद डाउनलोड बटन दबा दीजिएगा। यहाँ से आपका जो है वीडियो डाउनलोड हो जाएगा और ये परमानेंट डाउनलोड होगा, आपके जो है फाइल मैनेजर में वहाँ पे वो दिखाई देगा और आप उसको शेयर भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से बिना सॉफ्टवेयर के आपका यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड हो जाएगा। और एक अच्छी बात यह है कि आप इसमें एम पी फोर के साथ साथ आप यदि चाहते हैं कि ये वीडियो आपका एम पी थ्री फॉर्मेट में डाउनलोड हो तो वो एम पी थ्री फॉर्मेट में भी डाउनलोड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा कि create G I F from YouTube, मतलब यूट्यूब में कोई वीडियो है आप उसको जी I F बनाना चाहते हैं। तो देखिए भाई आजकल तो जी I F सबको पता है। जी I F का फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ आप लोगों को, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। ये एक प्रकार का इमेज का फॉर्मेट होता है, जैसे आप लोगों ने सुना होगा J P G, J P G format होता है, पी एन जी फॉर्मेट होता है, वैसे जी I F होता है, जिसमें आप, चलिए मैं आपको बताऊं क्या दिखाई देता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से आप लोगों के मोबाइल में आए दिन व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, facebook में इस प्रकार का जी I F format आपको दिखते रहता है। तो आप खुद भी अपने पसंद के वीडियो को जी I F में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कैसे करना है उसके लिए। सबसे पहले स्टेप वन में आप वैसे ही रिपीट करते हैं, फिर से यूट्यूब ओपन कर लीजिए और यूट्यूब में जिस भी वीडियो को आप जी I F बनाना चाहते हैं, मैं फिर से देखिए एक यू आर एल ले लिया हूँ जिस भी वीडियो को मुझे जी I F बनाना था। ये देखिए इस प्रकार से। अब मेरा नेक्स्ट काम क्या रहेगा, मैं क्या करूँगा, अब जैसे कि पिछले ट्रिक में हमने देखा था ट्रिपल डब्लू डॉट के बाद मैं एस एस लगाया था, यहाँ पे मैं ट्रिपल डब्लू डॉट के बाद जी I F लगाऊंगा। जी I F लगाने के बाद ये देखिए इस प्रकार से आपका यू आर एल भी दिखाई देगा और अब आपको क्या कर देना है, इंटर दबा देना है। जैसे ही आप इंटर दबाएंगे ये वाला स्क्रीन आपके सामने प्रदर्शित हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखिए तीन चार सेक्शन में बटा हुआ स्क्रीन, एक एक करके बताते जा रहा हूँ। यहाँ पे आपको वीडियो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप कौन-कौन सा काम कर सकते हैं, उस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे देख लीजिए, आपको इधर देख लीजिए, देखिए क्या होता है, जो वीडियो रहता है वो आपका फुल लेंथ का रहता है, लेकिन हम लोग जी I F बनाते हैं वो कंप्रेस करके बनाते हैं, कुछ सेकंड, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड का ही हम लोग क्या करते हैं, जी I F format बनाते हैं।
तो आप यहाँ पे टाइम सेट करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ है स्टार्ट टाइम कितने सेकंड, कितने मिनट और कितने सेकंड के बाद, और आपका यहाँ पे एंड टाइम बताना पड़ेगा। उसको आपको मैनुअली यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे एक देखिए ऑप्शन दिख रहा होगा, सिचुएशन करके एक ऑप्शन दिख रहा है। ये देखिए थर्ड वाला हमारा ऑप्शन है, सिचुएशन लिखा हुआ है। उसको जैसे ही क्लिक करेंगे ये नीचे का हमारा जो बॉटम वाला पोर्शन रहता है वो आपका दिखाई देने लगेगा। वहाँ पे आप टाइम सेट कर लीजिएगा कहाँ से कहाँ तक करना है। और टाइम सेट करने के बाद जो है इस प्रकार से देखिए ये जो ब्लू कलर का स्क्रीन दिखा रहा है वैसे ही आपको प्रदर्शित होगा। और जब ये सब कुछ आप सेट करके देख लीजिएगा चला के, यहाँ पे वीडियो भी चलता रहता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वीडियो चल, जो आप इमेज को कंप्रेस कर रहे हो चल रहा है। यहाँ पे मैंने साउंड को इनेबल कर दिया, इसलिए साउंड आपको पॉज दिखा, दिखा म्यूट दिखा रहा होगा आपका। आप उसको ऑन करके देख सकते हैं। देखिए कुछ जी I F में आपका आप ऑडियो करना है तो ठीक है, नहीं करना तो कोई बात नहीं। अंतिम में आपको क्या करना पड़ेगा, जब सब कुछ सेट कर लेंगे आपको, ये देखिए सिचुएशन को सेलेक्ट कर लिए, आपने टाइम भी सेट कर लिया। अब आपको यहाँ पे देखिए एक हमारे पास राइट क्लिक का बटन दिख रहा है, उसको क्लिक कर दीजिएगा, आपका टाइम सेट हो जाएगा। और अंतिम में आपको क्या कर देना है, ट्रिम क्लिप का ऑप्शन दिख रहा है सबसे नीचे, उसको क्लिक कर दीजिए। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट जी I F का। अब सब कुछ सेट हो चुका है, कौन सा वीडियो था, कितने सेकंड के लिए बनाना है, और यहाँ से आप क्या कर दीजिए, क्रिएट जी I F कर दीजिए और आपका जी I F file जो है क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, और अंत में आपसे वो पूछेगा कि आप जो जी I F file बनाना चाहते हैं उसको कुछ नाम देना है तो नाम दे दीजिए, कुछ टैग वगैरह लगाना है तो टैग लगा दीजिए, नहीं लगाएंगे तो भी कोई बात नहीं, नाम तो देना ही पड़ेगा क्योंकि फाइल को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पब्लिक लिखा हुआ है, पब्लिक प्राइवेट जो भी आप करना चाहते हैं, पर्सनल यूज़ के लिए तो प्राइवेट कर लीजिए, पब्लिक करना चाहते हैं तो पब्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट बटन के क्लिक करने के बाद देखिए वो उसी को मैंने हाईलाइट कर दिया है। नेक्स्ट बटन आप क्लिक करेंगे, ये देखिए आपका जी I F आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। और ये देखिए एक्चुअल में ये वीडियो का बनाया हुआ है, तो देखिए अगर मैं इमेज रहता तो सब एक साथ दिखाई देता है, लेकिन मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए कुछ इस प्रकार से होता है। देखिए एक एक करके डिस्प्ले हो रही है। ठीक है, तो ये जी I F बनाने का तरीका था। नेक्स्ट है हमारा trick number third, make temporary email ID. देखिए आज जो है सभी लोगों के पास, जैसे कि मैंने कहा, एंड्रॉयड फ़ोन है, smartphone है, और smartphone यदि आप यूज़ करना चाहते हैं, एंड्रॉयड यूज़ करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके कंपलसरी है कि आपके मोबाइल में आपको ईमेल आईडी से लॉगिन करना पड़ेगा। ठीक है, तो सबके पास अपना एक परमानेंट मेल आईडी रहता ही है। लेकिन आजकल देखिएगा internet का जितना ज़्यादा हम लोग यूज़ कर रहे हैं, आप लोग खुद भी महसूस कर रहे होंगे कि जब भी हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ पे एक लॉगिन कराता है, ताकि वो चेक कर रहते रहता है कहीं ये ह्यूमन बीइंग है कि नहीं है, रोबोट तो नहीं है, ये कुछ अदर एक्टिविटी ना कर दे करके सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए वो एक ईमेल आईडी मांगता है। तो आप जब भी लॉगिन करेंगे या उसको एक्सेस भी करना चाहते हैं तो मेल आईडी डालना पड़ता है, और आप यहाँ मेल आईडी दे के फंस जाते हैं। कैसे फंसते हैं वो भी बता रहा हूँ।
एक बार मेल आईडी देते हैं, फिर वो बार बार आपको स्पैम मैसेज भेजते रहते हैं। तो इस प्रकार से आप कभी अपना मेल चेक करते हैं जीमेल अकाउंट, तो आप देखिएगा आपका जो है काम का एक दो मेल ही आया रहता है और आपका पूरा का पूरा इनबॉक्स भर गया रहता है स्पैम मैसेजेस से। तो आप यदि नहीं चाहते हैं अपना ओरिजिनल या जो परमानेंट मेल आईडी है उसको आप किसी ऐसे जगह पर नहीं देना चाहते हैं, ऐसे वेबसाइट में विजिट करने के लिए जहाँ पे आपको मुश्किल से एक आध बार ही काम पड़ता है, तो आप अपना परमानेंट मेल आईडी मत दीजिए, आप एक टेम्प्रेरी मेल आईडी बना लीजिए। टेम्प्रेरी मेल आईडी बना कर वहाँ पे आप क्या कर लीजिए, लॉगिन कर लीजिए, आपका काम खत्म होगा, मेल आईडी भी आपका क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाता है। तो चलिए एक बात कर लेते हैं कि कैसे हम एक टेम्प्रेरी मेल आईडी बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से वेब ब्राउज़र पर जाना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने वेबसाइट का नाम दिया गया। हालांकि बहुत सारे ऐसे वेबसाइट हैं जो प्रोवाइड कराता है, लेकिन मैं पर्सनली जो मुझे पसंद है मैं इस पर काम करता हूँ। यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ इस प्रकार का आपके सामने वेब पेज ओपन होगा और देख लीजिए यहाँ पे लिखा है your temporary mail address is this. ठीक है, ये देखिए मेरा आ, आ, मेरे को एक जो है मेल आईडी जो है उन्होंने प्रोवाइड करा दिया है। अब मैं इस मेल आईडी को कॉपी कर लूँगा। ये देखिए यहाँ पे कॉपी का बटन भी दिया हुआ है, आप यहाँ से उसको कॉपी करके आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पे मैंने नोट के रूप में लिख दिया है कि इस मेल आईडी से आप केवल और केवल मेल प्राप्त कर सकते हैं, आप किसी को भेज नहीं सकते। ठीक है, क्योंकि जब भी मैं जो रजिस्ट्रेशन की बात कर रहा था किसी वेबसाइट में जाते हैं तो वो सिर्फ आपसे पूछता है कि मेल एड्रेस बता दीजिए, तो वो फिर वेरिफिकेशन कोड भेजता है, तो वेरिफिकेशन कोड वो भेज रहे हैं ना भाई, आपके पास आएगा, आप वहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, वेरिफिकेशन हो जाएगा। ठीक है, और इसका खास बात यह है कि एक निश्चित समय के बाद ही अपने आप खुद को ही वो डिस्ट्रॉय कर लेता है, नष्ट कर लेता है। तो चलिए ये कैसे काम करता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने अपने पर्सनल जो मेरा मेल आईडी है उससे मैंने अभी जो मुझे टेम्परेरी मिला उसको मैंने एक मेल करके आप लोग के लिए रखा हुआ है। ये देखिए मेरा मेल मेल आईडी यहाँ पे लिखा हुआ है। मैंने सब्जेक्ट ग्रुप में नथिंग इंपॉर्टेंट करके लिखा हुआ था और यहाँ पे देखिए व्यू बटन है, इस बटन को जैसे ही मैं ऐसे क्लिक करता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से जो है मेरे सामने डिस्प्ले हो जाएगा कि मैंने क्या मैसेज किया था। तो ये देखिए भेजने वाला यहाँ पे मैं था, मेरा मेल आईडी लिखा हुआ है। ये देखिए सुबह मैंने ये जब वीडियो बना रहा था उस समय की बात है ये। सब्जेक्ट में मैंने नथिंग इंपॉर्टेंट लिखा हुआ था और हेलो स्टूडेंट लिखा हुआ था। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि टेम्परेरी जो मेल आईडी रहता है वो वर्किंग है भाई, ऐसा नहीं कि मैं कुछ भी बना के आपको दिखा रहा हूँ, आप इसको यूज़ करके देख सकते हैं। ठीक है, बस याद रखने वाली चीज़ है कि आप किसी को मेल भेज नहीं सकते हैं भाई, सिर्फ आप, आप क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ट्रिक नंबर फोर कहता है कि आप हिडन पासवर्ड को कैसे देख सकते हैं। तो चलिए हिडन पासवर्ड को मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए होता क्या है कि मान लेते हैं, केस ले लेते हैं, हम हम facebook की बात करते हैं। ये देखिए मैंने अपना facebook यहाँ पे स्क्रीन शेयर किया आप लोगों के साथ। यहाँ पे देखिए आपका मेल आईडी जो है स्पष्ट तो दिखाई दे रहा है कि मेरा मेल एड्रेस है जो भी है वो आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पासवर्ड दिखाई नहीं दे रहा है। सपोज करिए आज से मैंने साल भर पहले लॉगिन किया था और मैंने, आप देखेंगे कि आजकल जितने भी ब्राउज़र है उसमें एक सुविधा रहता है सेव पासवर्ड का। आप जैसे ही लॉगिन करेंगे यहाँ पे सेव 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 पासवर्ड का ऑप्शन आ जाता है और वहाँ पर एक नॉट नाउ लिखा रहता है। यदि आप सेव पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपका आईडी पासवर्ड को वो क्या करता है, सेव करके रख लेता है।
अब क्या है, एक बार लॉगिन होने के बाद आप आप जब भी ब्राउज़र को बंद करेंगे तो वो यहाँ से आप डायरेक्ट क्लोज़ कर देते हैं, तो आपका ब्राउज़र तो क्लोज़ हो जाता है लेकिन आपका अकाउंट खुला हुआ रहता है। ऐसे कैसे, मान लीजिए आप साल भर बाद या हो सकता है दो तीन महीने बाद तक आपने लॉगिन नहीं किया है। आप आप देखिए आजकल क्या है, सबके पास भाई इतने सारे आपका जो है सोशल नेटवर्किंग साइट है, जीमेल अकाउंट है, इधर उधर कितना याद रहेगा। मान लीजिए आप भूल गए, स्किप कर गए, अब आपको जानना है कि ये पासवर्ड एक्चुअल में था क्या, या किसी दूसरे डिवाइस में आपको ओपन करना है। हो सकता है भाई मोबाइल चेंज कर दिया, मोबाइल में करना है, या दूसरे कंप्यूटर में या ऑफिस में आपको करके देखना है। उस स्थिति में कैसे करें, आप इस पासवर्ड को तो हम कैसे देखें, तो इसी को कैसे देख सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले क्या करिए, ये पहला तरीका है, इसका एक मैं और तरीका बताऊँगा, ठीक है। तो पहले तरीके में क्या करना है, आप सबसे पहले आप इसी पेज में चले जाइए जैसा है वैसी, और यहाँ पे जाके आप राइट क्लिक कर लीजिए। राइट क्लिक करिएगा, माउस के राइट क्लिक के जैसे क्लिक करेंगे, देखिए लास्ट में आपको यहाँ पे इंस्पेक्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, लास्ट वाला ऑप्शन देखिए इंस्पेक्ट लिखा हुआ है। आपको सेकंड स्टेप में क्या करना है, इस इंस्पेक्ट को आपको क्या कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद एक पेज ओपन होगा कुछ इस प्रकार का। यहाँ पे देखिए ये पेज ओपन होगा, उसमें आपको ध्यान देना है आपको जाना कहाँ पे है। तो देखिए जो एलिमेंट वाला जो सेक्शन रहता है, जो सबसे पहला वो बाय डिफॉल्ट वही ओपन होगा। आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे जहाँ पे पासवर्ड लिखा हुआ है, देखिए मैंने हाईलाइट कर दिया है, जहाँ पे पासवर्ड लिखा हुआ है उसको सेलेक्ट करना है और वहाँ पासवर्ड की जगह पे आपको टेक्स्ट लिख देना है। क्या लिख देना है, ये पासवर्ड को यहाँ पे पासवर्ड की जगह पे आपको क्या लिख देना है, टेक्स्ट लिख देना है। और जैसे ही आप टेक्स्ट लिखेंगे आपका पासवर्ड जो है प्रदर्शित हो जाएगा। तो आपका प्रदर्शित कहाँ होगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जहाँ पे आपको मेल आईडी के बगल में ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अभी जो आपको ये देखिए कभी कभी क्या ऐसा ऐसा बिंदु बिंदु बना रहता है, किसी में ऐसे स्टार स्टार बना रहता है, तो वहाँ पे जो भी मेरा पासवर्ड है वो प्रदर्शित हो जाएगा। वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका facebook का या जीमेल का जिस किसी भी आ, का है पासवर्ड वो आपके सामने प्रदर्शित हो जाएगा। तो आप एक बार ट्राई करें, जरूर देखिएगा। देखिए इसको मैंने ट्रिक नंबर फिफ्थ जरूर कहा है, लेकिन इसी का एक मैंने एक दूसरा तरीका बताया हुआ है कि मान लीजिए आप ये तरीका नहीं अपनाना चाहते या आपको दूसरा तरीका भी जानना है, लेकिन उसके लिए भी आपको कुछ सेटिंग करके रखना पड़ेगा। पहला क्या देखिएगा, मैं बीच में बता दूंगा, जैसे अभी कुछ देर पहले भी कहा था कि आपका जो क्रोम है एक सुविधा देता है कि सेव पासवर्ड को सेव वगैरह करना है कि नहीं करना है, उसके लिए आपसे वो हर बार लॉगिन करोगे तो पूछता है सेव करना है कि नहीं सेव करना है, सेव नॉट सेव करके, तो आपको सेव करके रखना है, तो सेव करके रख लीजिएगा। ये देखिए इस प्रकार से अलग अलग जो है ब्राउज़र में अलग अलग तरीके से दिखाई देता है। कभी इस प्रकार से दिखाई देगा, ये देखिए लिखा हुआ है do you want Google Chrome to save your password for this site लिखा रहेगा, किसी में लिखा रहेगा सेव पासवर्ड, किसी में लिखा लिखा रहेगा नेवर फॉर this site लिखा रहेगा। जब भी आप देखिए क्या होता है, facebook वगैरह की तो बात अलग है, लेकिन आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं, डेबिट कार्ड वगैरह यूज़ करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे इस प्रकार का ऑप्शन आता है। तो कभी भी उसको आपको सेव करके नहीं रखना है भाई। हो सकता है facebook को भूल जाएंगे करके तो कर लेंगे, उसको तो रिकवर करना आसान है, बट यदि आप नेट बैंकिंग का या आपका डेबिट कार्ड का डिटेल छूट जाएगा तो आपका लेने का देना पड़ सकता है। इसलिए कभी भी सेव करके रखना है तो सिर्फ अपने डिवाइस में करिएगा, किसी अदर के डिवाइस में नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार से आपको क्या करना रहेगा, यदि आपको चाहिए तो सेव करके रखना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए वेब ब्राउज़र के सेटिंग को ओपन कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं क्रोम की बात कर रहा हूँ तो मैं क्रोम का सेटिंग का ऑप्शन पे जाऊँगा।
इधर टॉप कॉर्नर में ऐसे यहाँ पर बटन रहेगा ऐसे उसको क्लिक करूँगा, ये वाला आपके सामने स्क्रीन दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सेटिंग को क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग को क्लिक करेंगे एक नया आपके सामने इस प्रकार से आपका स्क्रीन दिखाई देगा, जहाँ पे ऑटो फिल लिखा हुआ है, देख लीजिए ऑटो फिल लिखा हुआ है, तीन ऑप्शन दिख रहे हैं यहाँ पे, देख लीजिए पेमेंट मेथड लिखा हुआ है, पासवर्ड। आपको क्या करना है, सेकंड वाला ऑप्शन पास सॉरी फर्स्ट वाला ऑप्शन पासवर्ड को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। पासवर्ड को जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे देख लीजिए इस प्रकार की स्क्रीन दिखाई देगा। ये दो चीज़ें पहले से आपका इनेबल होना चाहिए। कौन कौन सा दो चीज़ें देख लीजिए, यहाँ पे आपका ऑटो साइन इन वाला इनेबल करके रखिए, ऑटोमेटिक साइन इन कर देगा, ठीक है। और हर बार आप जब भी लॉगिन करेंगे तो सेव पासवर्ड का आपके पास वो आपसे वो पूछेगा, यस करेंगे तो वो सेव कर लेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरे पास बहुत सारे मैं वेबसाइट जिस पे मैं लॉगिन होते रहता हूँ। तो ये देखिए एक सी बी आपका वेबसाइट जो भी है नाम आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे मैंने देखिए सी जी एन आई सी पे मैंने किया हुआ है, और डिजिटल में किया हुआ है, सी डी एन डिजिटल में किया हुआ है, ये नवोदय का मैं फॉर्म भरा था उसका ये। इस प्रकार ये देखिए ये वेबसाइट का नाम है, ये यूज़र का नेम है और ये पासवर्ड का नेम है। और यहाँ पे आपका पासवर्ड का देखिए यहाँ पे आई का जो सिंबल बना है, तो अभी आपका पासवर्ड देखिए इस प्रकार से दिख रहा है कोड के रूप में। अब आपको यदि पासवर्ड देखना है तो क्या करना पड़ेगा, देखिए आप सबसे पहले क्या करिए, देखिए जो आई बटन बना उसको क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे उसको क्लिक करेंगे आपके पास इस प्रकार से स्क्रीन आएगा विंडो सिक्योरिटी का। तो देखिए ये उनके सिस्टम ये वाला ऑप्शन आएगा जिनके लैपटॉप या डेस्कटॉप में पासवर्ड डाल के रखे हुए हैं। यदि आप जो वेलकम पासवर्ड जो रहता है, यदि वो पासवर्ड डाल के रखे हुए हैं तभी ये वाला ऑप्शन आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। क्योंकि मेरे सिस्टम में डला हुआ है इसलिए ऐसा पासवर्ड आ गया। अब मैं क्या करूँगा, जैसे ही पासवर्ड वहाँ पे इंटर करूँगा, ओके करूँगा, तो आपके जो पहले पासवर्ड देखिए पहले डॉट डॉट था वो आप देखिए पासवर्ड के रूप में यहाँ पे प्रदर्शित होने लगा है। तो इस प्रकार से आपका जो है पासवर्ड जो है आपको पता चल जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ट्रिक नंबर सिक्स क्या कहता है, access block website on the internet. देखिए क्या होता है कई बार आ, कि कुछ वेबसाइट जो है लैपटॉप में तो खुलते रहता है लैपटॉप और आपका मोबाइल में नहीं खुलता है, या किसी दूसरे ब्राउज़र में खुलते रहता है, क्रोम में खुल रहा है लेकिन आपका फायरफॉक्स में नहीं खुल रहा है, या यूसी ब्राउज़र में नहीं खुल रहा है। तो ऐसी स्थिति में किसी भी रीज़न से कोई ब्लॉक वेबसाइट को यदि आप खोलना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। इस प्रकार से आपका जो है देखिए आपके पास मैसेज डिस्प्ले होता है कि stop this website is block करके ऑप्शन आएगा, ये कभी कभी your connection is not private लिखा हुआ, इस प्रकार से आपका एरर मैसेज शो करता है। कई बार आपका जो है four not four error not found वाला भी डिस्प्ले होने लगता है कभी कभी। तो चलिए अब देख लेते हैं सबसे पहले क्या करना है। आप जैसे जब भी यूआरएल पे तो टाइप करेंगे ही करेंगे, है नहीं, तो आप जो भी वेबसाइट ब्लॉक बता रहे हैं उसको सबसे पहले लिंक को कॉपी करके रख लो। आप लिंक को कॉपी कर लीजिए जहाँ जो वेबसाइट आपको ब्लॉक बता रहा है। दूसरे स्टेप में आपको गूगल ट्रांसलेट ओपन करना है। देखिए गूगल ट्रांसलेट गूगल की एक सुविधा है, हालांकि ये ट्रांसलेशन के लिए काम आता है, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज को हिंदी में करना है या किसी भी अदर लैंग्वेज में करना है तो उसके लिए हम लोग गूगल ट्रांसलेट का यूज़ करते हैं। लेकिन मैं इसको जो है प्रॉक्सी के लिए यूज़ कर रहा हूँ गूगल ट्रांसलेट को, ठीक है, ब्लॉक को अनब्लॉक करने के लिए। तो ये देखिए इस प्रकार से आपका इधर देखिए मैंने इंग्लिश लिया हुआ है जिस लैंग्वेज में मैं काम करना चाहता हूँ और उसको हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहता हूँ, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, आप जो पहला ऑप्शन स्टेप वन में हमने जो लिंक कॉपी करके रखा हुआ है उसको आप इधर इंग्लिश वाले सेक्शन में आप पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट your link here करके मैंने देख ली कि यहाँ पर किया हुआ है। आप पेस्ट करेंगे, जैसे ही पेस्ट करेंगे आपका इस तरफ देखिए आपने इंग्लिश में किया है तो आप यहाँ पे देखिए जैसे ही आप इंटर बटन दबाएंगे इस तरफ इधर हिंदी वाले सेक्शन में आपका एक लिंक प्रदर्शित होगा। वो लिंक अलग तो नहीं रहेगा, लिंक वही रहेगा, बट आपके सामने यहाँ पे लिंक आएगा। आप इधर जो अभी जो ट्रांसलेट होने के बाद जो लिंक आएगा उस लिंक को क्लिक करना है, इधर वाले को, ठीक है, हिंदी वाले सेक्शन को आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करेंगे तो जैसे ये देखिए यहाँ पे आप जो भी वेबसाइट ब्लॉक था वो अनब्लॉक हो जाएगा और इस प्रकार से आपका जो है वेबसाइट जो है वो, वो प्रदर्शित हो जाएगा, ठीक है। इसको करके देखिए आप प्रैक्टिकल। नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं। ट्रिक हमारा ट्रिक सेवन है। ट्रिक सेवन कहता है रीओपन लास्ट क्लोज टैब। देखिए क्या होता है कि मान लीजिए मेरे पास बहुत सारे जो है टैब खुला हुआ है और मैं अभी तत्काल में किसी कारणवश गलती से वो टैब मेरा काम चल ही रहा था और वो बंद हो गया। अब मुझे वो टैब फिर से मुझे चाहिए, मुझे उस पर मेरा उस पर काम चल रहा है, मैं कुछ चीज़ सर्च करके रखा था, फिर से सर्च करने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, देखिए हालांकि इसके लिए दो तीन तरीके हैं, तो मैं डायरेक्ट आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। देखिए मैंने तीन टैब खोल के रखा हुआ देख रहे होंगे आप। पहला वाला टैब में देखिए मेरा अब, अब जो यूट्यूब का channel computer G K by R K लिखा हुआ है, इधर विकीपीडिया है और इधर अटल बिहारी वाजपेयी का वेबसाइट खुला हुआ है। मान लीजिए किसी कारणवश ये मेरा अटल बिहारी वाजपेयी वाला भी क्लोज हो गया और ये विकीपीडिया भी क्लोज हो गया गलती से या जानबूझ के जो भी है, फिर मुझे अब इसको वापस चाहिए। तो एक तरीका ये है कि आप जो है आ, क्या कर लीजिए, control plus shift plus T भी दबा सकते हैं, ये हमारा शॉर्टकट तरीका है। और दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पे जहाँ पे आपका टैब है वहाँ पे जाइएगा और आप राइट क्लिक कर लीजिएगा। राइट क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन दिखाई देगा रीओपन लास्ट क्लोज टैब करके ऑप्शन आता है, आप वहाँ से भी कर सकते हैं। डायरेक्ट करना है तो control plus shift plus T दबा दीजिएगा, आपका जो है पुराना वाला टैब ओपन हो जाएगा। तो चलिए आज क्वेश्चन नंबर टू है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जैसे अभी मेरे पास तीन टैब खुले, मुझे चौथा टैब चाहिए तो उसके लिए शॉर्टकट क्या होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ट्रिक हमारा एट है। आठवां नंबर का ट्रिक क्या है देखिएगा, यहाँ पे मैं डबल इन्वर्टेड कामा का यूज़ करूँगा, उसको हम लोग कोट भी कहते हैं, ऐसे इस प्रकार से डबल इन्वर्टेड कामा है, इसका यूज़ करते हैं फाइंड एग्जैक्ट वर्ड। अब इसका मतलब क्या है मैं आपको प्रैक्टिकल के साथ बता रहा हूँ कि एग्जैक्ट वर्ड को फाइंड करने का मतलब क्या है। सपोज करिए देखिए दो अलग अलग इमेजेस है भाई, आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलिए देखिए मैं यहाँ पे एक उदाहरण ले लिया हूँ, इधर आप इधर फोकस करिएगा। यहाँ पे सर्च बार में देखिए मैंने computer G K by R K लिखा हुआ है। तो कंप्यूटर जो है इसको ये एक्चुअल में है तो चार वर्ड ही है, ठीक है ना। कंप्यूटर है एक वर्ड, दूसरा एक जी के है, थर्ड बाई है और चौथा आर के है। अब मैं इसको जैसे ही इंटर प्रेस करूँगा तो क्या करेगा जो वेब ब्राउज़र है, यहाँ पे आप लोगों ने नोटिस किया कि नहीं किया, फिर भी बता देता हूँ, मेरा तो काम ही है बताना। यहाँ पे देखिए टोटल कितने रिजल्ट सर्च करता है और कितना सेकंड में सर्च कर, देखिए zero point five three second में देख लीजिए कि ये हमारा अस्सी लाख समथिंग जो है वो इन चार वर्ड से संबंधित डेटा को वो सर्च करके आपको दे रहा है। तो वो चार वर्ड में यदि कंप्यूटर का मिल रहा है उसको भी यहाँ पे शो कर रहा है, जी के लिखा हुआ उसको भी ढूंढ के ला रहा है, बाई लिखा हुआ उसको भी ढूंढ रहा है और आर के लिखा हुआ उसको भी ढूंढ रहा है। मतलब चारों का अलग अलग समझ के वो चार ढूंढ रहा है। देखिए जैसे यहाँ पे आप देखिएगा, ये देखिए वीडियो अलग अलग दिख रहा है। देखिए देखिए जैसे इसमें लिखा हुआ है जी के कंप्यूटर आर के लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आर के सक्सेना का बुक आता है, आर के गुप्ता का बुक आता है, यहाँ पे जनरल नॉलेज लिखा हुआ है। मतलब ये देखिए ये दो अलग अलग मतलब पेज है, इसमें आपको ये चार वर्ड से संबंधित सभी चीज़ आपको मिल जाएगा। कहने का मतलब ये है भाई कि वो चारों शब्द को सिर्फ को ढूंढ रहा है, कंप्यूटर को अलग ढूंढ रहा है, बाई को अलग ढूंढ रहा है, आर के को अलग ढूंढ रहा है और जी के को अलग ढूंढ रहा है। लेकिन आप यदि मेरे चैनल की बात कर रहे हैं, यदि आपको मेरा चैनल चाहिए तो फिर आप तो ऐसे में तो ढूंढते ही रह जाएंगे, क्योंकि देखिए अस्सी हज़ार में से कैसे फिल्टर करेंगे आप, समझ रहे हैं ना। तो यदि आपको एग्जैक्ट वर्ड चाहिए, जैसे आपको वही शब्द चाहिए जिसमें मतलब वही जानकारी चाहिए इंटरनेट से जिसमें ये चारों के चारों वर्ड एक साथ लिखा हो, ठीक है। क्योंकि मेरा वेबसाइट तो तभी मिलेगा ना आपको कि जब ये चारों वेबसाइट एक वेबसाइट जो है चारों वर्ड एक साथ लिखा रहेगा, computer GK by R K. तो ये देखिए मैंने क्या कर दिया, जो शब्द मुझे ढूंढना है एग्जैक्ट वही वर्ड बस चाहिए, एक्स्ट्रा ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। तो आप क्या कर दीजिए, उस शब्द को डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिख दीजिए। देखिए आप देख पा रहे होंगे मैंने डबल इन्वर्टेड कामा जैसे ही लगा दिया तो यहाँ पे जो शब्द लिखूंगा, यदि वो जितने भी शब्द रहेंगे वो वो उसी उतने चार के चार यदि मैंने शब्द लिखा है तो वो चार शब्द जहाँ जहाँ पे मिलेगा उसी को सर्च करेगा, अलग अलग फिर सर्च नहीं करेगा वो। समझ रहे हैं क्या? एक साथ उतना वर्ड को ढूंढेगा, अलग अलग नहीं ढूंढेगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे ले चलता हूँ। देखिए यहाँ पे जितने भी आपको ये, ये सभी के सभी दिख रहे हैं, सभी के सभी मेरे वीडियो हैं या मेरे लिंक है, PLAYLIST अलग अलग बना हुआ है, किसी और का नहीं है, क्योंकि इस नाम से यूट्यूब में सिर्फ एक ही चैनल बना हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए जो है ये यहाँ पे जितने भी आपको कंटेंट दिखाई दे रहे हैं सब के सब क्या है, ये मेरे हैं। तो एग्जैक्ट वर्ड को ढूंढने के लिए जो चीज़ आप ढूंढ रहे हैं सिर्फ उसी को, उससे संबंधित ये उतना ही आपको आंसर दिखाई दे, तब आप क्या करिए, उस शब्द में डबल इन्वर्टेड कामा लगा दीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं ट्रिक नंबर नाइन, माइनस साइन का प्रयोग। ये भी गूगल पे ही सर्च से संबंधित है। देखिए अब इसको ही मैं डायरेक्ट प्रैक्टिकल की बात करूंगा। ये देखिए मैं जो है यहाँ पे देखिए सर्च बॉक्स में मैंने क्या लिखा हुआ है, मैंने लिखा हुआ है आईफोन इलेवन प्रो मैक्स, ठीक है। तो आईफोन इलेवन प्रो मैक्स को फिर से वही बात है, वो ढूंढना शुरू करेगा। तो उससे संबंधित जो भी जानकारी मिलते जाएगा उसको वो क्या करेगा, वेबसाइट में प्रदर्शित करेगा। ये देखिए इधर वाले को देखिएगा, इस पे ये पहला पेज है, ये दूसरा पेज है, ठीक है। दोनों में मैं अंतर आपको बताऊंगा धीरे से। अब ये देखिए जब आप आईफोन देख रहे हैं यहाँ पे, तो आप सबको पता है भाई आईफोन जो है किसका प्रोडक्ट है, एप्पल का प्रोडक्ट है। और आप देख रहे हैं जब सर्च शुरू किया ये तो मात्र zero point six four second में उसने निन्यानवे लाख साठ मतलब समथिंग उतना ही है, अब उसको मैं गिन नहीं रहा हूँ, ठीक है। आप समझ पा रहे हैं इतने सारे जो है रिजल्ट आपके सामने प्रदर्शित कर रहे हैं। और आप एक चीज़ नोटिस कर नहीं कर रहे हैं, मैं आपको बता दूँ, है तो आईफोन जो है एप्पल का प्रोडक्ट है, लेकिन सबसे पहला ऑप्शन अमेजॉन का दिखा रहा है। ये होता है पावर जेफ बेजोस साहब का।
जेफ बेजोस कौन है? तो अमेजॉन का संस्थापक है, सबसे रईस आदमी है भाई एशिया का में, या मैं भी शायद वर्ल्ड में, सॉरी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, एशिया वर्ल्ड में देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो देखिए आप लोग जो है अमेजॉन का जो है ऑप्शन दिखा दे रहे हैं, बट आप क्या चाहते हैं कि आईफोन प्रो मैक्स मैं ढूंढूं, लेकिन पर्टिकुलर एक वेबसाइट पे मुझे नहीं चाहिए। जैसे कि मैं उदाहरण के लिए देखना चाहता हूँ, मुझे आईफोन 11 प्रो मैक्स का सभी वेबसाइट से मुझे जानकारी चाहिए, लेकिन मुझे अमेजान का डिटेल मुझे नहीं देखना है। अमेजान से संबंधित कोई भी जानकारी जो है मुझे इसमें नहीं चाहिए, या अमेजान से मैं उस चीज़ को सर्च करना ही नहीं चाहता। तो मैं क्या करूँगा, देखिए अब सेकंड इस, इस तरफ जो हमारा उसको देख लीजिए आप, ये देखिए मैंने कहा मुझे आईफोन 11 प्रो मैक्स का डिटेल चाहिए, एक्सेप्ट मतलब छोड़ के, ठीक है, एक्सेप्ट मुझे अमेजॉन मतलब माइनस अमेजॉन लिख दिया, मतलब वो अमेजॉन से सब में से जानकारी मुझे नहीं बताएगा, ठीक है क्या, मतलब फिल्टर कर देगा, अमेजॉन अमेजॉन वाला जो भी रहेगा उसको हटा देगा, समझ रहे हैं क्या। जैसे एक और उदाहरण लेते हैं, देखिए जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले जो है एक सॉन्ग आया हुआ था, आप सबने सुना ही होगा, ठीक है, ससुराल गेंदा फूल। तो वो पहले जो है दिल्ली सिक्स में था, बाद में उसको भी बादशाह ने गाया है। तो कुछ लोगों ने काफ़ी मजाक उड़ाया कि भाई पुराना वाला ही वर्जन ठीक था, क्यों ख़राब कर दिया अच्छा खासा गाना का। तो आप मान लीजिए उस गाने को ढूंढ रहे हैं तो वो लेटेस्ट वाले को ही आपको पहले दिखाएगा, बादशाह वाले को, लेकिन आपको तो सुनना है पुराने वाला। तो आप क्या करिए, गाने का बोल लिखिए ससुराल गेंदा फूल और माइनस करके लिख दीजिए बादशाह, तो बादशाह वाला गाना को हटा देगा, जो पुराना वाला रहेगा उसको सामने लेके आएगा वो। उम्मीद है अब आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ट्रिक टेन हम देखते हैं। इसमें मैं बताऊंगा डिफाइन कीवर्ड का प्रयोग कैसे गूगल सर्च में कर सकते हैं। ये जो हमने लोग अभी इससे पहले जो दो देखे वो भी गूगल सर्च से संबंधित था, ये थर्ड वाला भी है डिफाइन से। सपोज करिए आप कुछ मूवी देख रहे हैं या किसी से कम्युनिकेशन कर रहे हैं या चैटिंग कर रहे हैं, सडनली कुछ नया वर्ड मिला। अब आप कुछ लोगों में ऐसा रहता है ना, क्यूरियोसिटी रहता है, जानने की उत्सुकता रहती है, अरे ये नया शब्द मिला है मुझे इसके बारे में जानना है। तो आप क्या करिए, जैसे गूगल सर्च करते हैं तो आपको भी पता है कि एक सेकंड में देखिए हज़ारों करोड़ों लाखों अरबों में ही रिजल्ट देता है, तो आपको उतना आपके पास समय नहीं है, आपको डायरेक्ट एक्चुअल मीनिंग मुझे जानना है। तो मैं क्या करूँगा, गूगल ओपन करूँगा और गूगल में जाकर डिफाइन करूँगा और डिफाइन करके मैं लिख दूंगा कुछ इस प्रकार से इंटरनेट। आप डिफाइन लिखिए और इंटरनेट लिख दीजिए, इस प्रकार से देखिए डिक्शनरी ओपन होता है, यहाँ पे शब्द लिखा रहेगा, आप चाहें तो इसको आप सुन भी सकते हैं और यहाँ पे देख लीजिए उसका मीनिंग लिखा हुआ है, ठीक है। तो विद इन सेकेंड जो है आप जो है किसी भी वर्ड का डेफिनेशन यदि आप देखना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो आप इस ट्रिक का प्रयोग करके कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा इलेवन नंबर का ट्रिक है कि वेबसाइट सेफ है कि नहीं, इसको जांच करने। देखिए क्या होता है, आपको हर किसी ने सजेस्ट किया होगा कि इंटरनेट से कुछ भी चीज़ें फाइल वगैरह डाउनलोड करते हैं तो उसमें उससे के माध्यम से वायरस आता है, और ये हंड्रेड परसेंट सही चीज़ है कि जो वायरस है जो इंटरनेट के थ्रू ही आता है। कई बार हम लोग क्या होता है किसी भी सॉन्ग वीडियो या कुछ भी चीज़ को डाउनलोड करने में इतना हम लोग उत्साहित रहते हैं कि हम लोग ये भी नहीं चेक करते हैं कि ये वेबसाइट सेफ़ है कि नहीं है। और आप सबको पता है कि जितने भी जो साइबर क्राइम होता है वो जो जो भी कुछ हो रहा है वो इसी के थ्रू हो रहा है, ये वेबसाइट के थ्रू ही होता है।
ठीक है, तो आप यदि नहीं चाहते हैं किसी प्रकार की घटना हो आपके साथ, तो आप किसी भी नए वेबसाइट पे जिस पे आप शायद पहली बार नाम सुन रहे हो, तो एक बार थोड़ा सा रुक के चेक कर लीजिए कि वेबसाइट जो है भरोसेमंद है कि नहीं, उससे हम कुछ भी चीज़ डाउनलोड या अपलोड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं करके। तो उसके लिए आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, आप अपना ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और इस प्रकार से मैं आपको ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये वाला लिंक मैं दे दूँगा, आप डायरेक्ट वहाँ से क्लिक कर लीजिएगा। इस वेबसाइट इस लिंक को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला आपका वेबसाइट ओपन होगा, गूगल ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट का। ये देखिए यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है, ये भी गूगल का ही प्रोडक्ट है। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पे वेबसाइट को लिखना पड़ेगा। ये वाला एरिया देख लीजिए, मैंने बिलासपुर यूनिवर्सिटी का लिखा हुआ है। जैसे ही इसको मैं क्लिक करके यहाँ पे देखिए सर्च का आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद कुछ ही सेकंड में देख लीजिए यहाँ पे स्टेटस लिखा हुआ है कि किसी प्रकार का जो है अनसेफ कंटेंट इसमें नहीं है। ये वेबसाइट पूरी तरीके से देखिए ग्रीन कलर से यदि ऐसा चेक आ गया मतलब वो सेफ है भाई, ठीक है। और आप उस वेबसाइट में जाके कुछ भी चीज़ डाउनलोड कर सकते हैं, उस उस पर आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। यदि इसमें किसी प्रकार का ऐसा आता है कि नॉट फाउंड ऐसा कुछ आएगा, क्रॉस आएगा, तो समझ जाइएगा कि वो सेफ नहीं है, ठीक है। चलिए लास्ट बट नॉट लीस्ट कहते हैं, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे ज़रूरी चीज़ है, लोग अभी तक यही सोचते हैं कि internet पे काम करना है तो उसके लिए भाई आ, आ, internet का होना आवश्यक है। Internet पे काम करने का मतलब है कि आप यदि किसी प्रकार से सर्फिंग करना चाहते हैं, आ, कुछ भी चीज़ internet की मदद से ढूंढना चाहते हैं, तो उसके लिए internet का होना आवश्यक है, डेटा पैक का होना आवश्यक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप बिना डेटा का, बिना ऑनलाइन हुए भी आप क्या कर सकते हैं, सर्फिंग कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यदि आप स्टूडेंट हैं तो उसके लिए मान लीजिए आप कोई वेबसाइट है जिसमें से आप हमेशा स्टडी करते रहते हैं, बट कुछ आपके पास डेटा लिमिट कम है, या फिर आपके पास हमेशा internet नहीं रहता है, या आप ऐसे जगह में रूरल एरिया में जहां आपका कॉलेज जाते हैं तब तो internet की सुविधा है, बट घर पहुंचते हैं तो आपका internet गायब हो जाता है। या आप ब्लॉगर हैं, या या आप किसी ब्लॉगर को फॉलो करते हैं, उसका वेबसाइट हमें ब्लॉग हमेशा पढ़ते रहते हैं, या आप आर्टिकल पढ़ते रहते हैं, तो उस सिचुएशन में आप चाहें तो उस पूरे पूरे वेबसाइट को जो आप डाउनलोड करके रख लीजिए और आप उसको बिना internet की मदद से जब चाहे जहाँ चाहे उसको रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। चिंता मत करिए, काफ़ी बड़ा सॉफ्टवेयर नहीं है, मुश्किल से 4.3 एम बी का सॉफ्टवेयर है, बहुत आसान है, ईजी है। इसको डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना, और ये फ्री है बिल्कुल भी। तो मैं इसका लिंक भी जो है, डाउनलोड लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा इसको। तो सबसे पहले क्या कर लीजिएगा, इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आप जो ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने स्क्रीन दिखाई देगा। तो पहले स्टेप में आप सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे और यहाँ पे क्या कर लीजिए, नेक्स्ट बटन दबाइए। नेक्स्ट बटन जैसे ही आपके पास दबाएंगे, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, दो काम करना पड़ेगा। पहला काम क्या करना पड़ेगा, प्रोजेक्ट का नाम देना पड़ेगा, क्या प्रोजेक्ट का नाम कर रहे हैं। मैं अभी आप लोग को दिखाऊंगा कि मैं एक एच टी एम एल का जो है एक वेबसाइट से मैं कॉपी उसको पूरा डाउनलोड करके रखूँगा, ताकि बिना internet की मदद से भी मैं उसको अब बाद में जो है उस पर प्रैक्टिकल कर सकूँ। तो पहला काम प्रोजेक्ट का नाम दे दीजिए। दूसरा काम आप उसको कहाँ पे सेव करना चाहते हैं उसको पाथ सेट करना पड़ेगा, लोकेशन बताना पड़ेगा। बाय डिफ़ॉल्ट सी ड्राइव में कहीं पे जाता है ये, आप उसको अपने सुविधा अनुसार डी ड्राइव, ई ड्राइव में देखिए मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे ई ड्राइव में मैंने एक अलग से एक फोल्डर बना लिया था ऑफलाइन वेबसाइट करके ई ड्राइव में। तो आप अभी ऐसा कर सकते हैं, या आपको जहाँ भी, भी सेव करना है आप उसको चेंज करके आप अपना एक यूनिक नाम दे सकते हैं।
ये सब करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। देखिए थर्ड स्टेप में आपके सामने फिर से एक नया स्क्रीन दिखाई देगा। यहाँ इस एरिया में आपको क्या करना पड़ेगा, जिस भी वेबसाइट को आपको सेव करके रखना है उसका आपको यूआरएल को कॉपी करना पड़ेगा। तो आज क्वेश्चन नंबर थर्ड है यूआरएल का फुल फॉर्म, ठीक है। चलिए तो थर्ड में आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप जिस वेबसाइट को आप डाउनलोड करना चाहते हो उसको वहाँ से कॉपी करके ले आइएगा और यहाँ पे आपको क्या कर देना है, पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट बटन दबा देना है। जैसे ही नेक्स्ट बटन दबाएंगे आपको सामने फिर से एक नई स्क्रीन दिखाई देगा कुछ इस प्रकार से। ये सब कुछ पहले से ये चेक रहता है, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको क्या कर देना है, फिनिश बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फिनिश बटन दबाएंगे आपका जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड स्टार्ट होने में देखिए थोड़ा टाइम लगेगा भाई, हो सकता है पच्चीस तीस एम बी का फाइल हो तो उसको थोड़ा सा कुछ अब आपके इंटरनेट के ऊपर डिपेंड करता है भाई कितना समय लगेगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही डाउनलोडिंग कंप्लीट होगा आपके सामने जो है फिर से एक फिनिश बटन दिखाई दे रहा होगा, इस फिनिश बटन को दबा दीजिएगा और आपका डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे ही आप फिनिश बटन को दबाएंगे आपका काम तो ख़त्म हो गया। अब आप एक बार जाकर वहाँ चेक कर लीजिए कि आप डाउनलोड हुआ है कि नहीं हुआ उस फोल्डर में। तो डाउनलोड पूरा होने के बाद जिस भी फोल्डर में आपने वेबसाइट को डाउनलोड करने के लिए पाथ दिया था वहाँ उस ड्राइव में जाइए और उसको ओपन कर लीजिए। मैंने आ, क्या कहा था, डी ड्राइव में मैंने एक ऑफलाइन वेबसाइट नाम का एक फोल्डर बनाया हुआ था। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से उसका पांच फाइल बनेगा भाई, आपके सिस्टम में भी ऐसी बनेगा। इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ है आपका इंडेक्स जो बना हुआ है, इस प्रकार से यह फाइल है। इसको आप क्या कर लीजिएगा, राइट क्लिक करिएगा और राइट क्लिक करने के बाद किसी वेब ब्राउज़र की मदद से ओपन करिएगा। मैं जो है इसको, ये देखिए मैंने फायर सॉरी क्रोम की मदद से मैंने इसको ओपन किया है। अब आप लोग कहेंगे सर हम कैसे मान लें भाई कि ये ऑनलाइन हो रहा है कि ऑफलाइन हो रहा है, तो मैं आपको प्रूफ के लिए दिखा देता हूँ। ये देखिए जहाँ यूआरएल वाला सेक्शन रहता है यहाँ पे देखिए, यदि ये ऑनलाइन होता तो यहाँ पे W W W dot W three school ऐसे लिखा रहता है। यहाँ पे देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, ई ऑफलाइन लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप ये देखिए यहाँ पे पूरे के पूरे सब लिंक बना हुआ है। जैसे ही होम पे क्लिक करेंगे होम वाला खुलेगा, एडिटर पे जाएंगे तो एडिटर खुलेगा, स्टाइल में जाएंगे तो स्टाइल खुलेगा। अब ये वैसे ही काम करेगा जैसे आपका ऑनलाइन नेट रहने पे खुलता है, वैसे ही काम करेगा ऑफलाइन। तो उम्मीद करता हूँ मैं आप लोगों ने कुछ आज नया और अच्छा सीखा होगा। यदि कुछ भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिए, कमेंट करिए और आप बिल्कुल बताइएगा कमेंट करके कि इसमें से आपने कितने ट्रिक जो है पहले भी करके देखा हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।